अस्सलामुअलैकुम, आज बनाएंगे हम dahi tadka. इसे dahi ka jhol भी कहते हैं। चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पर मैंने एक जार में डेढ़ कटोरी dahi ले लूँगी मैं। ये देखिए यहाँ पर मैं डेढ़ कटोरी dahi इसमें ऐड किया है मैंने। यहाँ पर मैं one cup milk इसमें ऐड कर लूँगी। iske bad यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से Namak इसमें ऐड कर लूँगी मैं। यहाँ पर इसे अच्छी तरह से grind कर लिया है मैंने। इसे अच्छी तरह से grind करने के बाद यहाँ पर मैं वन ग्लास वाटर इसमें ऐड करूँगी। इससे ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है। ये देखिए यहाँ पर मैं एक ग्लास वाटर इसमें ऐड कर लूँगी। ये देखिए इतना गाढ़ा होना चाहिए हमारा dahi, इससे ज़्यादा पतला नहीं रहना चाहिए। ये देखिए मैं आपको इसे चमचे को लगा कर भी बता दूँगी। ये देखिए इतना गाढ़ा होना चाहिए। ये देखिए इतना गाढ़ा। iske bad यहाँ पर मैं एक katore में इस dahi को इसमें निकाल लूँगी। इसे निकालने के बाद इसमें मैं डालूँगी Namak. थोड़ा फीका था तो मैंने Namak ऐड कर लिया। adrak lahsun paste थोड़ा डालना है आपको, ज़्यादा नहीं। mirchi powder, haldi powder थोड़ा थोड़ा डालना है आपको, ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पर मैं do hari mirch इस तरह से काट के इसमें ऐड कर लूँगी। इसे मिक्स कर लें आप अच्छी तरह से, कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। इसे आप हल्दी और मिर्ची को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लें। पूरा dahi में अच्छी तरह से मिल जाना चाहिए। ये देखिए इस तरह से करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है मैंने। ये देखिए कितना अच्छी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। iske bad यहाँ पर मैं थोड़ा सा कोरिएंडर इसमें डालूँगी। इसे भी हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद हमें इस katore को साइड में रख देंगे और यहाँ हम इसमें बघार डालेंगे। यहाँ पर मैं do bade chammach तेल इसमें ले रही हूँ, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। इसे आप इस तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें। ये देखिए हमारा तेल हल्के से गर्म हो रहा है। मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए हमारा तेल गर्म हो रहा है। तेल गर्म होने के बाद आपको इसमें zeera ऐड करना है। आपको ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा zeera, थोड़ा सा Raya डालेंगे आप, ज़्यादा नहीं डालेंगे। ज़्यादा डालने से आपके मुंह में zeera और Raya आएंगे खाते वक्त। यहाँ पर मैं इसे प्याज से बघार रही हूँ, आप चाहें तो लहसुन से भी बघार सकते हैं, लेकिन प्याज से टेस्ट अच्छा आता है। ये देखिए इसमें मैं एक डली प्याज डाल रही हूँ मीडियम साइज़ की। इसे आप डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लें। बिरयानी की प्याज जैसा फ्राई करते हैं इस तरह से इसमें हम फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए यहाँ पर मैं हल्का हल्का ब्राउन आ गया है कलर। इसे मैं अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। हमारी प्याज आधी फ्राई हो गई है। ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे karepak और sukhi Lal mirch। यहाँ पर मैं karepak थोड़ा डाल रही हूँ। इसके बाद यहाँ पर sukhi Lal mirch इसमें ऐड करूँगी। आपको बघार को जलाना नहीं है। ये देखिए, इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद यहाँ पर मैं स्टोव ऑफ कर लूँगी। स्टोव ऑफ करने के बाद आप इसमें जो dahi हमने मिक्स करके रख लिया था, ये dahi हम इसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसमें डाल लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आपका dahi ka jhol रेडी है। इसे dahi ka tadka भी कहते हैं। mere banane ka tarika pasand aaya ho to like share subscribe ज़रूर कीजिए। Thank you for watching my video.